जय हिंद साथियों साथियों आज हम पढ़ेंगे Rajasthan Ka Ekikaran. देखिए दोस्तों, राजस्थान का एकीकरण भारत के एकीकरण का एक भाग था और भारत के एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका रही थी सरदार वल्लभ भाई पटेल की। सरदार वल्लभ भाई पटेल रियासत विभाग के अध्यक्ष थे तथा इसके जो सचिव थे उनका नाम था वीपी मेनन, जिनका पूरा नाम वपुल्ला पानगुने मेनन था। इन लोगों के, इन महापुरुषों के प्रयासों के उपरांत ही भारत का एकीकरण संभव हो पाया तथा संपन्न हो पाया। इस प्रकार से राजस्थान के एकीकरण का श्रेय भी सरदार पटेल को जाता है, वीपी मेनन को जाता है। तो आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं, राजस्थान का एकीकरण। मैं Narendra Singh Gaur Upnishad Classes Kota में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो देखते हैं राजस्थान के एकीकरण को। देखिए दोस्तों, राजस्थान का एकीकरण जब प्रारंभ हुआ था तब राजस्थान में तीन प्रकार के क्षेत्र थे, जिसमें रियासतें उन्नीस थी, ठिकाने तीन व एक क्षेत्र था केंद्र शासित प्रदेश या चीफ कमिश्नर क्षेत्र, उसका नाम था अजमेर मेरवाड़ा। इन तीनों प्रकार के क्षेत्रों का एकीकरण करने में कुल सात चरणों को संपादित किया गया। कुल सात चरणों में हम देख लेते हैं तो पहला चरण जो आया था वह अट्ठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को संपन्न हुआ। सातवां और अंतिम चरण संपन्न हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इस प्रकार पहले चरण से सातवें चरण तक कुल समय देखा जाता है तो आठ वर्ष सात माह व चौदह दिन का समय लगता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इनके सात चरणों की। तो सात चरण कौन कौन से थे, तो उसमें से पहला व दूसरा चरण यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो पहले चरण की बात करें तो पहला चरण संपन्न हुआ था अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को, जिसका नाम रखा गया था मत्स्य संघ। इसमें पिछली कोई रियासत नहीं थी क्योंकि पहला चरण था और इसमें विलय होने वाली रियासतों की संख्या थी चार। इस प्रकार से कुल रियासतें इसमें हो जाती हैं चार। चार रियासतों की बात करें तो अलवर, अलवर के साथ अलवर का, अलवर का एक ठिकाना था नीमनारायण अलवर, और भरतपुर, करौली तथा धौलपुर। इस प्रकार से यहाँ पर चार, चार हमको रियासत देखने को मिलती है। फिर हम बात कर लेते हैं दूसरे चरण की। तो दूसरा चरण संपन्न हुआ था पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। इसका नाम रखा गया था राजस्थान संघ। राजस्थान संघ में भी पिछली कोई रियासतें सम्मिलित नहीं की गई। इसमें कुल रियासतें सम्मिलित की गई थी नौ, विलय किया गया था नौ रियासतों का। इस प्रकार से कुल रियासतें हो जाती हैं यहाँ पर नौ। नौ रियासतों की हम बात करें तो नौ रियासतें यहाँ पर प्रतापगढ़, शाहपुरा, कोटा, बूंदी, किशनगढ़, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बांसवाड़ा के साथ इसका ठिकाना कुशलगढ़ तथा टोंक। इस प्रकार से यहाँ पर नौ रियासतें हो जाती है। इन नौ रियासतों को याद करने की अलग से TRICK है और पहले चरण को याद करने के अलग से TRICK है। तो पहले हम पहले चरण की बात कर लेते हैं। तो पहले चरण की हम बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर तिथि है अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस, नाम था मत्स्य संघ। देखिए दोस्तों, हम जो भी कार्य करते हैं तो उस कार्य को प्रारंभ करने से पहले भगवान का नाम लेते हैं। इसी प्रकार राजस्थान के एकीकरण का जब प्रारंभ किया गया तो सबसे पहले मत्स्य भगवान का नाम लिया गया और मत्स्य भगवान के नाम से पहले चरण का नाम रखा गया मत्स्य संघ। अब बात कर लें इसकी तिथि की, तो तिथि थी अट्ठारह मार्च। अब देखिए दोस्तों, मत्स्य में दो अक्षर हैं मत। मत देना का अर्थ होता है वोट, मत का अर्थ होता है वोट। अब वोट देने के लिए हमारी जो कम से कम आयु होनी चाहिए वो होनी चाहिए अठारह वर्ष। तो यहाँ पर वोट है, यहाँ पर अठारह है, तो आपको ध्यान देना है कि मत आएगा तो हमें हमारी आयु होनी चाहिए अठारह। तो अठारह से यहाँ पर हो जाएगा अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस।
अब बात कर लेते हैं मार्च महीने की। तो मार्च महीने को कैसे याद रखना है, तो मार्च इसको लिखते हैं तो हम इस प्रकार से मार्च की स्पेलिंग लिखते हैं और मत्स्य की स्पेलिंग हम लिखते हैं तो मत्स्य की स्पेलिंग हम कुछ इस तरह से लिखते हैं। तो जो मत्स्य हो जाएगा तो मत्स्य की शुरुआत भी हम एम से करते हैं और मार्च की शुरुआत भी हम एम से करते हैं। तो इस प्रकार से हमने देख लिया कि यहाँ पर मार्च में भी एम है, मत्स्य में भी एम है। तो पहला चरण संपन्न हो गया था हमारा अट्ठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। अब हम बात कर लेते हैं इसके इस पहले चरण की रियासतों की। तो इसमें जो चार रियासतें थी अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, इन्हें याद रखने के लिए हम याद रख सकते हैं A for Alwar, B for Bharatpur, C for Karauli, D for Dholpur. तो ए बी सी डी से हम इसे याद रख सकते हैं। फिर बात करें हम दूसरे चरण की, तो दूसरा चरण संपन्न हुआ था 25 मार्च को। और 25 मार्च, जब 25 मार्च की बात करें तो 25 मार्च आता है, 18 में 7 जोड़ने पर 25 आ जाता है। देखिए देखो 18 में 7 जोड़ने पर 25 आ जाता है क्योंकि चरण भी सात हैं और दूसरी तिथि ज्ञात करने के लिए हमें इसमें सात जोड़ने होंगे। जैसे हम अठारह में सात जोड़ते हैं तो पच्चीस आ जाता है। और यहाँ पर हम बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान संघ इसको बना दिया गया था। तो जो र है यह र ही दो की भांति लिखा जाता है, र दो की भांति लिखा जाता है। यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है और ये जो र है ये भी दो की भांति लिखते हैं। तो इस प्रकार से हो जाता है कि दूसरा चरण पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को संपन्न हुआ। इसमें विलय होने वाली रियासत, इसमें जो पिछली रियासत थी कोई नहीं थी, विलय होने वाली रियासत की संख्या नौ थी। तो नौ को याद करने के लिए TRICK बनाई है, तो TRICK हम देख लेते हैं। देखिए TRICK इस प्रकार से कि प्रशा को बूंदी की झाड़ू बांटो दूसरा एकीकरण करेगा। प्रशा को बूंदी की झाड़ू बांटो दूसरा एकीकरण करेगा। तो प्र से तो हो जाएगा प्रतापगढ़, शाह से हो जाएगा शाहपुरा, को से हो जाएगा कोटा, बू से हो जाएगा बूंदी से हो जाएगा बूंदी, की से हो जाएगा किशनगढ़, झा से हो जाएगा झालावाड़, डू से हो जाएगा डूंगरपुर और बांस बा से हो जाएगा बांसवाड़ा और बांसवाड़ा के साथ इसका ठिकाना आ जाएगा कुशलगढ़ और टो से हो जाएगा टोंक और दूसरा एकीकरण से हो जाएगा एकीकरण का दूसरा चरण। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर पहले व दूसरे चरण की तिथियाँ और रियासतों को याद करने का प्रयास हमने कर लिया। इसमें सात चरण कैसे संपन्न हुए थे, तो सात चरणों के लिए भी आप ध्यान रख लीजिए कि राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में संपन्न हुआ था और राजस्थान में संभागों की संख्या भी सात है। जब तक सात संभागों का एकीकरण नहीं किया जा सकता तब तक सात संभागों के बिना राजस्थान अधूरा रहेगा। इसलिए जब सात संभाग मिल जाते हैं तो राजस्थान का एकीकरण हो जाता है, राजस्थान बन जाता है। इस प्रकार से हम इसे भी याद रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं आगे के चरणों की, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं सामने से हट जाता हूँ। दोस्तों अब हम देख लेते हैं यहाँ पर तीसरे, चौथे व पांचवें चरण को। पहले व दूसरे चरण को हम देख चुके हैं। अब तीसरे चरण की बात करें तो तीसरा चरण संपन्न हुआ था 18 अप्रैल 1948 को, जिसका नाम रखा गया संयुक्त राजस्थान। इसमें पिछली रियासतें तो नौ थी, जो हमने दूसरे चरण में नौ रियासतें देखी थी वो नौ राजस्थान संघ की नौ रियासतें तथा एक नई रियासत सम्मिलित की गई थी जिसका नाम था उदयपुर। इस प्रकार से यहाँ पर नौ प्लस एक करते हुए यहाँ पर दस रियासतें तीसरे चरण में हो जाती हैं।
अब बात करें हम चौथे चरण की, तो चौथे चरण की बात करते हैं तो चौथा चरण संपन्न हुआ था तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को। इसका नाम था वृहद राजस्थान। इसमें दस रियासतें तो पिछले चरण की, ये जो दस वाली दस रियासतें थी तीसरे चरण की वो, और तथा चार नई रियासतें और जोड़ दी गई। इस प्रकार से कुल चौदह रियासतें चौथे चरण में हो जाती हैं। तो इस प्रकार से हमने देखा यहाँ पर कि चौदह रियासतें हो गई। चौदह रियासतें होने के बाद में जो चार रियासतें चौथे चरण में सम्मिलित की गई तो उन्हें देख लेते हैं। तो चार रियासतें थी जैसलमेर, जयपुर, जोधपुर और बीकानेर। जैसलमेर, जयपुर, जोधपुर और बीकानेर। जैसलमेर, जयपुर, जोधपुर और बीकानेर, इस प्रकार से चार रियासतें इस पर हो जाती है। पांचवें चरण की हम बात करें तो पांचवें चरण संपन्न हुआ था पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को, जिसका नाम रखा गया था संयुक्त वृहद राजस्थान। इसमें चौदह रियासतें तो इस वाले चरण की, चौथे चरण की, तथा चार रियासतें और जोड़ी गई थी जो कि मत्स्य संघ की थी। तो मत्स्य संघ इसमें विलय कर दिया गया पांचवें चरण में। तो इस प्रकार से यहाँ पर चौदह प्लस चार अट्ठारह रियासतें पांचवें चरण में हो जाती हैं। एक बार इन्हें हम याद करने का तरीका देख लेते हैं। देखिए तीसरे चरण की बात करें तो 18 अप्रैल 1948 पहला चरण संपन्न हुआ था 18 मार्च 1948 को। तो पहले चरण के ठीक एक महीने बाद तीसरा चरण संपन्न हुआ। पहले एक पहले पहले चरण के ठीक एक महीने बाद, ठीक तीस दिन बाद दूसरा चरण, तीसरा चरण संपन्न हुआ। तो तीसरे चरण की डेट आ जाती है अठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। फिर बात कर लेते हैं हम यहाँ पर उदयपुर की। उदयपुर को किस प्रकार से याद रखना है कि देखिए यहाँ पर उदयपुर जो रियासत है इसकी इसकी ऊ की जो आकृति हो तीन की भांति है। इसी प्रकार यहाँ पर भी तीन लिखा हुआ है। तीसरे चरण में भी यहाँ पर भी तीन है और यहाँ पर भी तीन है, तो यहाँ पर भी ऊ है और यहाँ पर भी ऊ है। तो इसको आप इस प्रकार से याद रख सकते हैं। चौथे चरण की बात करें तो दोस्तों चौथा चरण जो संपन्न हुआ था वो तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, जिसका नाम वृद्ध राजस्थान रखा गया। देखिए दोस्तों तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान दिवस मनाया जाता है, तभी हम यहाँ पर राजस्थान दिवस मनाते हैं। यहीं से राजस्थान की संभागीय व्यवस्था भी प्रारंभ हुई थी। तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को इस प्रकार से याद रख सकते हैं हम कि चौथा चरण हमारा तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को प्रारंभ हुआ था। इसमें रियासतों की संख्या भी कितनी थी? चार। चरण भी चौथा था और रियासतों की संख्या भी कितनी थी? चार रियासतें थी। तो इस प्रकार से कुल चौदह रियासतें यहाँ पर हो जाती हैं। इसकी रियासतें जैसलमेर, जयपुर, जोधपुर और बीकानेर को याद करने के लिए हम एक प्रयास कर सकते हैं। एक TRICK मैंने बनाई है। देखिए दोस्तों, जैसे ही एकीकरण हुआ जय ने जोधा को बीकानेरी चार रसगुल्ले खिलाए। जैसे ही एकीकरण हुआ जय ने जोधा को बीकानेरी चार रसगुल्ले खिलाए। तो आप देखिए यहाँ पर जैसे तो जैसलमेर हो जाएगा, एकीकरण से एकीकरण हो जाएगा, जैसे हो जाएगा जयपुर, जोधा से हो जाएगा जोधपुर, बीकानेर से बीकानेर हो जाएगा और चार से हो जाएगा चौथे चरण और चार रियासतें। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर इन रियासतों को याद कर लिया। पांचवें चरण की बात करें तो पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को आता। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर भी पाँच है और मई का महीना भी पाँचवें महीने में आता है, मई भी पाँचवें महीने में आता है और यहाँ पर भी पाँच है। तो इस प्रकार से पाँच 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 का पूरा एक संयोग बन रहा है। और जब हम यहाँ पर इसकी बात कर लें संयुक्त वृद्ध राजस्थान, तो यहाँ पर ये वाला और ये वाला दोनों चरण इसमें जुड़ गए थे। तो इस प्रकार से ये चौदह रियासतें यहाँ पर आ गई, साथ में मत्स्य संघ जुड़ गया और कुल अट्ठारह रियासतें यहाँ पर हो जाती हैं। अब इसके बाद में हम देख लेते हैं छठे व सातवें चरण को। छठे व सातवें चरण को देखते हैं। तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
दोस्तों हम बात कर लेते हैं एकीकरण के छठे तथा सातवें चरण की। तो छठे चरण की बात करें तो छठा चरण 26 जनवरी 1950 को संपन्न हुआ था, जिसका नाम रखा गया था राजस्थान। इसमें पिछले पिछले चरण की 18 रियासतें तथा इसमें एक नई रियासत जुड़ी गई थी सिरोही, जिसमें इस प्रकार से कुल 19 रियासतें यहाँ पर हो जाती हैं। 19 रियासतों में जो सिरोही जो था इसका अधिकतम क्षेत्र इसमें सम्मिलित किया गया था। आबू तथा देलवाड़ा को छोड़ दिया गया था, क्योंकि आबू तथा देलवाड़ा को बम्बई में मिलाना चाहते थे वहाँ बम्बई के नेता, किंतु राजस्थान के नेता चाहते थे कि सिरोही का पूरा विलय राजस्थान में हो, आबू और देलवाड़ा का विलय भी राजस्थान में हो। तो इसके लिए थोड़ा संघर्ष चला और ये संघर्ष चला था 1950 में छठा चरण संपन्न होने के बाद में 1956 तक लगभग छः वर्ष से भी अधिक अवधि तक ये संघर्ष चला था। तो अब इस इस वाले इस वाले पार्ट को, छठे चरण को याद करने के लिए हम ध्यान एक TRICK बनाई है। देखिए दोस्तों, TRICK क्या है। गणतंत्र दिवस मनाने के लिए 6 लाख सिरों का बलिदान दिया है। गणतंत्र दिवस मनाने के लिए 6 लाख सिरों का बलिदान दिया है। तो यहाँ पर देखिए, गणतंत्र दिवस से तो गणतंत्र दिवस की तिथि हो जाएगी 26 जनवरी 1950, जिससे हमारा जिस दिन हमारा देश का संविधान लागू हुआ था, और 6 लाख से हो जाएगा छठा चरण तथा सिरों से हो जाएगा सिरोही। तो इस प्रकार से हम इस छठे चरण को याद रख सकते हैं। सातवें चरण की बात करें तो सातवें चरण संपन्न हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को संपन्न हुआ, जो कि वर्तमान राजस्थान बन जाता है, जिसमें सिरोही का शेष क्षेत्र जो छोड़ दिया था, आबू तथा देलवाड़ा, इन दोनों तहसीलों को मिला लिया गया। एक जो संघ शासित प्रदेश था, जो केंद्र शासित प्रदेश था, चीफ कमिश्नर क्षेत्र अजमेर मेरवाड़ा, उसे भी शामिल कर लिया गया तथा एमपी से हमने सुनेल टप्पा क्षेत्र को लिया, सिरोंज क्षेत्र एमपी को दिया, झालावाड़ का जो सिरोंज क्षेत्र था उसे हमने एमपी को दे दिया। और ये सब जो सिफारिशें की गई थी आबू देलवाड़ा वगैरह को मिलाने की, जो सब की गई थी राज्य पुनर्गठन आयोग के द्वारा, फजल अली आयोग द्वारा इस इन सिफारिशों को किया गया। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर देखा कि उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने व एक केंद्र शासित प्रदेश, संघ शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा का यहाँ पर विलय हो गया और संपूर्ण राजस्थान का एकीकरण अब यहाँ पर हो चुका था। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा इस वाले पार्ट को भी याद करने का थोड़ा सा आपको मैं TRICK बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने देख लिया था कि सिरोही जो उन्नीसवें यहाँ पर उन्नीस रियासतें सम्मिलित कर ली गई थी छठे चरण में, लेकिन सिरोही बच गया था, तो सिरोही का जो क्षेत्र शेष क्षेत्र था आबू देलवाड़ा यहाँ पर सम्मिलित हो गया। दूसरा अजमेर मेरवाड़ा था, जो अजमेर मेरवाड़ा अभी तक हमने इसकी बात नहीं की थी, ये सबसे अंत में इसको मिला लिया, तो इसको भी हमने इस चरण में देख लिया। अब सुनील टप्पा की बात करें तो इस प्रकार देखिए, सुनील टप्पा, तो सुनील को पढ़िए सुनील और सिरोंज को पढ़िए सिरोंज को पढ़िए सरोज। तो सुनील शादी करने सुनील शादी करने राजस्थान में आया और सरोज को ले गया। सुनील शादी करने राजस्थान में आया और सरोज के ले गया। सुनील टप्पा खा के राजस्थान आया और सिरोज सरोज से शादी करके सरोज को ले गया। तो इस प्रकार ध्यान दीजिए, सुनील राजस्थान में आ गया और सिरोंज चली गई और सिरोंज चला गया एमपी में। तो इस प्रकार से हम इसे याद रख सकते हैं। अब दोस्तों हम प्रयास करते हैं इस एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन की तिथि को भी याद करने का। वैसे तो अंतिम चरण था, हमें इसे वैसे भी याद रखना है, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको इसको थोड़ा सा एक TRICK के माध्यम से और बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, वर्तमान में राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और इस क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे, सबसे बड़ा राज्य बना था एक नवंबर एक नवंबर सन 2000 को, एक नवंबर सन 2000 को। तो हम इस प्रकार भी याद सकते हैं कि सबसे बड़ा राज्य बना था एक नवंबर को, और एक नवंबर को ही राजस्थान का जो अस्तित्व था वो सामने आया था। तो एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात, अब इसको या, इस तिथि को किस प्रकार से याद रखना है, तो देखिए दोस्तों, सबसे बड़ा राज्य का बना सन 2000 में, और वर्तमान में भारत में जो सबसे बड़ा जो नोट है वो भी 2000 का नोट है, और 2000 का नोट, 2000 के नोट का जो क्षेत्रफल है वो सबसे ज़्यादा है। तो 2000 का जो नोट है वो, वो सबसे बड़ा नोट है, वो एक नवंबर पर आता है, एक नंबर पर आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। एक नंबर पर आता है 2000 का नोट, सबसे नंबर वन पे आता है 2000 का नोट क्षेत्रफल की दृष्टि से। इसी प्रकार 1 नवंबर 2000 को भी राजस्थान बन गया था क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य। जब हमें 1 नवंबर 2000 याद होता है तो 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन भी हमें याद हो जाएगा, क्योंकि राजस्थान का जो अस्तित्व है, वर्तमान अस्तित्व है, वो 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अस्तित्व में आया था। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने देख लिया राजस्थान के पूरे सात चरणों को तथा उन्हें याद करने का हमने प्रयास कर लिया। अब प्रत्येक चरण को अलग-अलग हम अलग से देखेंगे, क्योंकि ये राजस्थान के एकीकरण का भाग एक था। आगे के भाग में हम देखेंगे पहले दूसरे चरण को, फिर उसके बाद में तीसरे चौथे चरणों को अलग-अलग पार्ट में हम देखते जाएंगे। उन्हें डिटेल में पढ़ेंगे, कौन-कौन सी रियासत थी, उनके शासक कौन थे, राज्य प्रमुख कौन बना, राजधानी कौन सी थी, तो इनको सारे डिटेल में देखेंगे अलग-अलग पार्ट में। तो दोस्तों, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।